आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले में आंगनबाड़ी बहनों की परीक्षा कराई जा रही है और इस परीक्षा का नाम रहेगा दक्षता परीक्षा। अब इससे जुड़ी हुई क्या-क्या बातें हैं जो परीक्षा से पहले आप सब आंगनबाड़ी बहनों को जान लेनी चाहिए, जिससे आपको परीक्षा देने में बड़ी ही सुविधा होगी और कोई भी तरह का जो है दिक्कत नज़र नहीं आएगा। तो सबसे पहले तो आपको बता दें कि इस परीक्षा से किसी भी बहन को डरना नहीं है, क्योंकि ये परीक्षा बहुत ही जो है सरल तरीके से आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी। कुछ भी इतना कठिन नहीं होगा कि आप उसको ना कर पाएँ। क्या-क्या वहाँ पर पूछा जा सकता है उस पर भी हम चर्चा अभी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जिला कार्यक्रम अधिकारी जनपद बाराबंकी के, उन्होंने अपने यहाँ 8 जुलाई को एक आदेश जारी किया है, अपने वहाँ के सीडीपीओ लोगों के लिए लेटर भेजा है, जिसमें कहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की दक्षता परीक्षा कराए जाने के संबंध में आगे लिखा गया, जिला पोषण समिति की मासिक समीक्षा बैठक में जिलाधिकारी महोदय के द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की दक्षता परीक्षा आयोजन के लिए 14 जुलाई निर्धारित की गई है, जिसमें कार्यकर्ती द्वारा निर्धारित प्रश्न पत्र को हल किया जाना है। उपर्युक्त परीक्षा का आयोजन के लिए सुविधा अनुसार विकासखंड सभागार अथवा अन्य उपयुक्त स्थल का चयन करते हुए सिटिंग प्लान के अनुसार निर्धारित समय 11 बजे से आयोजित किया जाना है। तो बाराबंकी जनपद में 14 जुलाई को परसों ये परीक्षा कराई जाएगी। 14 जुलाई को संडे के दिन ये परीक्षा कराई जाएगी। ध्यान देना आप सब बहनें, 11 बजे से परीक्षा होगी, समय से आप लोग पहुंच जाएं, आधा घंटा पहले पहुंच जाएं। साथ ही कहना चाहेंगे आगे क्या लिखा गया, अतः समस्त को निर्देश किया जाता है कि दक्षता परीक्षा के लिए निर्धारित स्थल का निर्धारण करते हुए 12 जुलाई को प्रश्न पत्र कार्यालय से प्राप्त करना सुनिश्चित करें एवं परीक्षा आयोजन के उपरांत 2 दिन में संबंधित बाल विकास परियोजना अधिकारी उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन करते हुए प्राप्त अंक प्रतिशत के अनुसार ग्रेड ए जिसको मिलेगा 75% से अधिक जो भी परीक्षा में नंबर लाएगा, ग्रेड जो बी मिलेगा 75% से 60% के बीच में जिसके नंबर रहेंगे उसको ग्रेड बी मिलेगा, और जो ग्रेड सी जो लाएंगे उनका 60% से 45% के बीच में जिनका भी नंबर रहेगा उनका ग्रेड सी मिलेगा, और जिनके जो है ग्रेड डी में मार्क्स आएंगे उनका 45% से भी कम जो नंबर लाएगा परीक्षा में उसको ग्रेड डी मिलेगा। तो मैं चाहूँगा आप सब बहनें पूरी सूझबूझ के साथ परीक्षा दें।
और ग्रेड ए हासिल करें, 75% से अधिक लेकर के आप आएँ और आसानी से भी आ सकते हैं अगर आप वहां जल्दबाजी नहीं करेंगी, आराम से चीज़ों को करेंगी तो हो जाएगा। इसका निर्धारण करते हुए मूल्यांकन सीट उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें जिससे कार्यकर्ती के दक्षता मूल्यांकन हो सके। अब देखो ये होगा क्या, जो भी पेपर है यानी प्रश्न पत्र है वो जिले पर से बनेगा और जो भी कार्यालय में लोग हैं वो अपना ऑफिस वाले 12 तारीख तक प्राप्त कर लेंगे। एक दो दिन पहले आपके वहाँ परियोजना कार्यालयों में ऑफिस वगैरह में आ जाएगा। अब वो आपको जब परीक्षा देने जाएंगे तब प्रश्न पत्र दिया जाएगा और फिर आप उसको हल करेंगी और फिर उस हिसाब से जितना भी आपका ग्रेड बनेगा और आपकी कॉपी कौन चेक करेगा, सीडीपीओ चेक करेंगे और वही ग्रेड वगैरह देंगे। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि जिसका पास नहीं होगा या बहुत कम नंबर आए तो उसको नौकरी से हटा दिया जाए, ऐसा कोई भी सीन नहीं है। हाँ, ये दक्षता परीक्षा है तो आप इसको अच्छे से दें, जितना अच्छा आप करेंगे स्कोर उतना ही अच्छा है, ठीक। बाकी अब देखिए इसमें आएगा क्या, क्या, क्या आ सकता है, क्योंकि कई जनपदों में यह परीक्षा हो भी चुकी है। तो देखिए गिनती हैं, जैसे एक से सौ तक हो गई, जैसे जो उल्टा गिनती भी हो गई वो भी लिखवा सकते हैं, पूछी जा सकती हैं। और जैसे थोड़े बहुत अंग्रेजी वाले नाम, जैसे कि फलों के नाम इंग्लिश में और सब्जियों के नाम, यानी ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो देखो फलों के नाम, सब्जियों के नाम, फूलों के नाम, ये चीज़ें आप जो है याद कर लें। और ये तो आपको याद होनी चाहिए, हर तरह में कम से कम दस दस तो याद होनी चाहिए। रीज़न ये है क्योंकि बच्चों को आप पढ़ाती हैं और यही सब तो वहाँ पढ़ाती हैं, तो इसीलिए आपको ये चीज़ें तो आनी चाहिए। कोई ऐसा कठिन नहीं पूछा जाएगा। और क्या पूछा जाएगा, टीकाकरण से रिलेटेड प्रश्न वहां पर पूछे जा सकते हैं, ऐसे भी चीजें आती हैं। और भी चीजें बन जाती हैं, जैसे सब जो आपको पता है, जैसे इस जो है बच्चों को ऊपरी आहार कब से देना शुरू करना चाहिए, तो आप सबको पता है छः महीने के बाद जब अन्नप्राशन हो जाता है तब जो बच्चों को दिया जाता, यानी कुछ भी बनेगा तो वो सब आपको जो पता है उसी में से प्रश्न बनेगा। तो आप धैर्य इतना रखें कि आप घबराएं ना, परेशान ना हो, जो आएगा सब सरल आएगा। टीकाकरण वगैरह के बारे में पूछ जो है पूछा जा सकता है, कौन सा टीका जो कितने माह पर लगता है, वो चीज़ें पूछी जा सकती हैं, चाहे गर्भवती महिलाओं के टीके हों या बच्चों के टीके हों। अब ये सब चीज़ें तो आम हैं, ये सब चीज़ें तो आपको पता ही हैं, क्योंकि इन सब चीज़ों को तो आप कर रही हैं, इस वजह से तो आप थोड़ा ध्यान देना, घबराने की ज़रूरत नहीं। बाकी हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। पहले भी बहनें जो जो दे चुकी परीक्षा, उन सबका भी यही कहना है कि टेंशन की कोई बात नहीं, सब कुछ अच्छे से हो जाता है। इधर बात करें राजस्थान सरकार की, देखो इस वीडियो में स्टार्टिंग में हम बताना भूल गए, आप सबको बहुत सी जानकारियां देखने को मिलेंगी। हम कोशिश अब यही करेंगे कि एक वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको हम दिखा पाएं। तो अब बढ़ते हैं राजस्थान राज्य की खबर की तरफ। यहां पर निदेशालय से एक लेटर आया है और ये उपनिदेशक को और बाल विकास परियोजना अधिकारी को समस्त लोगों को यह भेजा गया है। पोषण अभियान के अंतर्गत समुदाय आधारित जो कार्यक्रम है सीबीई वाले, उनके आयोजन के संबंध में है। तो देखिए, राजस्थान सरकार में निदेशालय से भी सीबीई गतिविधियों के संबंध में ये एक लेटर जारी हुआ है। आगे क्या लिखा गया उसको सुनिए। सीबीई के तहत मासिक रूप से थीम आधारित दो सामुदायिक कार्यक्रमों का आयोजन किए जाने का प्रावधान है। आगामी माह जून, जुलाई और अगस्त, इनमें आयोजित किए जाने वाले समुदाय आधारित कार्यक्रम का विवरण भी निम्नानुसार है। तो विवरण में देखिए, जैसे कि वहां पर जो होने हैं, कहां पर, राजस्थान में, तो राजस्थान की बहनें चाहें तो इसको नोट कर लें। जून में तो जो भी होना था वो निकल गया, ठीक। जुलाई का हम देखते हैं, जुलाई में गोद भराई प्रवेशोत्सव 9 जुलाई को ये मनाया जाना था, जो कि हो चुका होगा। सामुदायिक कार्यक्रम का जो नाम है वो देख लीजिएगा, अन्नप्राशन और प्रवेशोत्सव, ये चीजें वहां पर मनाई जानी थी। क्षेत्रीय भोजन दिवस टाइप से भी मनाया जाना था और इसमें भोजन सामग्री और निर्माण विधियों का प्रदर्शन होना था, तेईस जुलाई को होना था। तो दो कार्यक्रम होने थे, एक तो गोद भराई प्रवेशोत्सव 9 जुलाई को और दूसरा होगा अभी जो अन्नप्राशन प्रवेशोत्सव 23 जुलाई को, ठीक। एक 9 जुलाई को हो गया गोद भराई, अब होगा अन्नप्राशन 23 जुलाई को, कहां, राजस्थान राज्य में। अब देखिए अगस्त का देखें अगर अगले महीने का, तो सुपोषण दिवस 13 अगस्त को राजस्थान में मनाया जाएगा। जन स्वास्थ्य संदेश दिवस भी मनाया जाएगा, वो 27 अगस्त को मनाया जाएगा, जिसमें सार्वजनिक स्वच्छता से संबंधित संदेश दिए जाएंगे, हाथ धोना, स्वच्छ पेयजल, पौष्टिक भोजन, इन सब चीजों पर। तो इस तरह से हुआ यह कैलेंडर किसका, राजस्थान का। उपरोक्त सामुदायिक आधारित कार्यक्रम के आयोजन के लिए राशि पृथक से स्वीकृति कर दी जाएगी। आपको निर्देश किया जाता है कि सामुदायिक कार्यक्रम का आयोजन सुनिश्चित कराएं, साथ ही आयोजित कार्यक्रम की सूचना भी विभिन्न स्तरों पर निर्धारित प्रपत्र में भर करके भिजवाएं। ये सब चीजें हैं। और पोषण ट्रैकर पर एंट्री भी करवाएं, क्योंकि पोषण ट्रैकर की एंट्री अति इंपॉर्टेंट है, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अति महत्वपूर्ण आप कह सकते हैं। ओपी बुनकर जी हैं निदेशक, जिनका एक ये लेटर था राजस्थान से जारी हुआ था। तो राजस्थान की बहनों, आपके वहां पर भी सीबीई गतिविधियां मनानी है। और रही बात सीबीई के पैसों की, तो उसके बारे में भी बोला गया कि अलग से बजट उसका आएगा। आदेश के बाद एक और आदेश आया है जो कि आप देख सकते हैं, ये शायद उत्तर प्रदेश से है और ये लखीमपुर खीरी जनपद है, विकासखंड पलिया पड़ता है, वहां का एक ये मामला है। आइए देखते हैं, बताया क्या जा रहा है कि 16 नवंबर का लखनऊ का निदेशालय का एक लेटर है जिसका संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा अवगत कराया गया है कि किशोर न्याय यानी बालकों की देखरेख व संरक्षण अधिनियम 2015, जिसके प्रावधानों के अनुसार देखरेख एवं संरक्षण की आवश्यकता वाले विधि विरुद्ध कार्यों में लिप्त बच्चों के संरक्षण, कल्याण एवं पुनर्स्थापन को सुनिश्चित करने के लिए समेकित बाल संरक्षण योजना यानी आईसीपीएस दिनांक 24/11/2010 से संचालित की जा रही है। 2022-23 में भारत सरकार के द्वारा 5 जुलाई को निर्गत नवीन गाइडलाइन के अनुसार उक्त योजना की मिशन वात्सल्य, जो कि पूर्व नाम बाल संरक्षण सेवाएं था, समेकित बाल संरक्षण योजना यानी उसका नाम था, बाद में उसको बदल दिया था सरकार ने तो मिशन वात्सल्य कर दिया था। योजना के नाम से वो संचालित किए जाने का निर्णय लिया गया है। जिलाधिकारी लखीमपुर खीरी महोदय के अनुमोदन में 5 दिसंबर के द्वारा, वो भी 5 दिसंबर 2022 के द्वारा जिला स्तरीय समिति और ब्लॉक एवं ग्राम स्तरीय समिति का उक्त योजना के सुचारू और सुगम क्रियान्वयन के लिए भारत सरकार, महिला कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश और निम्नवत ग्राम बाल कल्याण संरक्षण समिति का गठन किया गया। तो देखिए ये ये समिति बनती है ग्राम बाल कल्याण एवं संरक्षण समिति बच्चों के लिए। उद्देश्य उनका है कि जो भी बच्चे अगर कम उम्र में विधि यानी नियम कानून के हिसाब से अलग कहीं कार्य कर रहे हैं, जैसे जो छोटे बच्चे होते हैं बहुत ज़्यादा उनको कारखानों में काम नहीं करना होता है जब तक उनकी पढ़ाई की एज होती है, इस तरह के मामलों में तो वहाँ पर उन बच्चों को जो है ये सब चीज़ों के लाभ मिले, यानी वो उस जगह से छोड़ करके पढ़ाई लिखाई कर पाएँ, इसलिए उनको इन सब चीज़ों में लाभ मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं उसके लिए उनकी निगरानी के लिए आप समझ सकते हैं कि एक ये ग्राम बाल कल्याण संरक्षण समिति नाम से ये समिति बनी है, जिसमें ग्राम प्रधान होते हैं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सदस्य सचिव होती हैं और जो प्रधान है वो अध्यक्ष होते हैं और कार्यकर्ता आंगनबाड़ी बहनें सदस्य सचिव होती हैं, ग्राम पंचायत अधिकारी भी सदस्य सचिव होते हैं, एएनएम आशा और संबंधित ग्राम सभा के स्कूल के प्रधानाध्यापक, ग्राम सभा के दो सम्मानित अभिभावक कम से कम एक उसमें महिला भी हो, ग्राम सभा के दो बाल प्रतिनिधि कम से कम एक बाल बालिका भी उसमें हो, ये सब लोग क्या होते हैं, सदस्य होते हैं। ठीक इस तरह से पूरा ये एक मैटर सामने देखने को मिला है। तो बोला यही गया कि उत्तर जो है गठित उक्त समिति में अपनी भागीदारी आवश्यक कार्रवाई करना उसमें सुनिश्चित करें और इसकी बैठक त्रैमासिक रूप से सदस्य सचिव बाल आंगनबाड़ी कार्यकर्ती द्वारा आयोजित कराई जाएगी। तो यहाँ पर बैठक आंगनबाड़ी बहनों के द्वारा और सदस्य सचिव के द्वारा ये की जाएगी। तो आप लोगों को ध्यान रखना है, ये तिमाही में एक बार बैठक होनी होती है और इसको करना होता है। इधर प्रेमा देवी लखीमपुर खीरी से थी जिन्होंने ये जानकारी प्रसारण के लिए भेजी थी। वहीं बात करें बिहार राज्य की, जिला सांख्यिकी कार्यालय समाहरणालय माधेपुरा से भी एक लेटर जारी हुआ है 17 मार्च को, और आप देखिएगा ये लेटर थोड़ा पुराना है, 17 मार्च 2023 इसमें लेटर में डल के आया है, तो जाहिर सी बात है लेटर काफी पुराना है। अब भेजा है तो देख लेते हैं किस संबंध में है। जन्म मृत्यु की घटनाओं का नगर पंचायत और ग्राम पंचायत का रजिस्ट्रेशन आरंभ करने के संबंध में ये लेटर था। अब यहाँ पर चूंकि ये पुराना लेटर है तो इसको दिखाने का कोई औचित्य नहीं बनता, किसी बहन ने देखा होगा भेज तो दिया, लेकिन ये लेटर जो है पुराना है, पिछले साल का है, तो इसको दिखाने का कोई औचित्य नहीं है, तो हम इसको पीछे छोड़ते हैं। रिक्की कुमार जी माधेपुरा से हैं, उन्होंने ये लेटर भेजा था, शायद उन्होंने सन का ध्यान ना दिया इसलिए भेज दिया है। तो अब फिलहाल जानकारी हो चुकी है सभी को। आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं निदेशालय लखनऊ का भी एक लेटर आया है। लखनऊ से 8 जुलाई को एक लेटर जारी हुआ, सरनीत कौर ब्रोका जी निदेशक हैं, उन्होंने जारी किया था। आंगनबाड़ी केंद्र पर एक पेड़ मां के नाम से जो अभियान है, यानी प्लांट फॉर मदर, तो उसको संचालन करने के बारे में था, जो कि अभी चल रहा है। पेड़ लगाने के लिए कहा गया था, बहुत से भाई बहनों ने लगाए भी होंगे, और जहां पर नहीं अभी मनाया गया है तो वहां पर भी वृक्षारोपण किया जाएगा और पेड़ लगाए जाएंगे। 140 करोड़ पेड़ लगाए जाने का लक्ष्य सरकार ने इस बार रखा है। और कब तक के लिए है? मार्च 2025 तक के लिए है। बाकी सितंबर महीने तक 80 करोड़ पेड़ लगाने का लक्ष्य है, क्योंकि इसी टाइम सबसे ज़्यादा पेड़ लगाने हैं। तो यहाँ पर अभी जुलाई चल रही, जुलाई अगस्त और साथ ही साथ आपका सितंबर, इन महीनों में 80 करोड़ पेड़ टोटल लगाए जाने हैं। साथ ही चंद्रप्रभा जी महाराजगंज से हैं, इनका भी कुछ कहना है। भैया जी नमस्ते, चंद्रप्रभा चौधरी नौतनवा महाराजगंज। पिछले साल हमारे नौतनवा ब्लॉक में पेपर हुआ था। भैया जी हमारी बहनों को कह देना कि घबराने की कोशिश ना करें, यानी घबराने की जरूरत नहीं है, ऐसा वो उनका कहना है। अपने विभाग के बारे में ही आएगा और टीकाकरण के बारे में आएगा और उत्तर प्रदेश के बारे में थोड़ा सा आएगा। अंग्रेजी में फल का नाम लिखने को आता है, गिनती 50 से 100 तक लिखने को ये सब आती हैं। तो जो भी वहां पर पूछा जाएगा सिंपली पूछा जाएगा जो आप सबसे संबंधित है, यानी जुड़ा हुआ है, या आप उसको बच्चों को पढ़ाती हैं, या आपके सेवाओं में से वो चीज़ें हैं, जैसे टीकाकरण सेवाएं हो गई, ऐसे किसी ना किसी तरह से वो भी वही आएगा जो आपको पता होगा। ठीक, तो परेशान ना हो। धन्यवाद आज के इस वीडियो के लिए, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।